कुरोना संकट की वज़े से पूरा देश लॉक्टाउन है बाजारों में सननाथा पसरा है ओफिस बंध है करोडों करमचारी वर्क फ्रॉम होम कर रहे है यानि घर से अपना काम कर रहे है 130 करोड देशवासी घरों में कैथ है बहुत जरूरी होने पही घरों से बाहर निकल पा रहे हैं लॉक्टाउन के इस महौल में वीडियो कॉन्फरेंसिंग और ग्रुप चैट अप्स की डिमाड बढ़ गई है ग्रुप चैट अप्स ने वाट्स अप और फेस्बुक को भी पीछे छोड़ दिया है ग्रुप चैट के जरीए लोग यार दोस्त के साथ मस्ची तो कर ही रहे हैं साथ ही ये ओफिस के कलीज के साथ मीटिंग करने में भी मदद कर रही है सरकारी दफ्तरों में ग्रुप वीडियो कॉन्फरेंसिंग अप के जरीए ही मीटिंग की जा रही है भारत में पॉपलर ग्रुप चैटिंग अप्स में हाउस पार्टी, स्काइप, जूम, पेस्ट टाइम शामिल है लेकिन लॉक्टाउन के दौरान भारत में जूम एप ने बाजी मारी है जूम एप अब भारत में सबसे जादा बात डाउनलोट किया जाने वाला एप बन चुका है इस एप ने WhatsApp, Instagram और TikTok जैसे पॉपलर एप को भी पीछे छोड़ दिया है मुंबई की रहने वाली महमा रहना ने भी जूम एप के जरिये अपने दोस्तों के साथ अपने बड़े पाटी चेलिबरेट की झाल तोगहर भी च्टीज इन दोबाँ ख्यूम तो घा है अवाल च्टों की जातनी अवहरा थैश्टी। this meditation class on zoom the other day and there were 25 other people in that class and that was something different and and it was it was a really good experience I know a lot of people are also offering yoga classes and dance classes using zoom so so yeah I think it's a great application zoom a free hd meeting app है इसके जर ये यूसर एक बार में जादा से जादा 100 लोगों के साथ बात कर सकते हैं एप की सबसे बड़ी खासियत है इसका आसान यूजर इंटरफेस इसके साथ ही zoom एप में कई और फीचर भी दिये गए हैं zoom की तरह दूसरे वीडियो कॉन्फरेंसिंग एप भी खुग पॉप्लर है WhatsApp भी लोगों के बीच काफी प्रचलेत हैं लेकिन इसमें सिर्फ आप 4 लोगों को ही एक साथ वीडियो कॉन्फरेंसिंग में जोड सकते हैं During the time of Corona as we all we all have been asked to sit at home and maintain social distance from everyone around and not step out so we are trying to do as much we can whatever has been told to us we are trying to follow it but at the same time we would like to stay connected to our families you know be in touch with our loved ones and so we are using different apps like WhatsApp voice Dubai you know to to stay in touch with people who are not in India who are abroad and our relatives our families just to make sure that they are fine and maintain the social distance but still making sure that there is no gap coming between our relations Corona को हराने के लिए एक मात्र हत्यार है social distancing ऐसे में कुप चैट और वीडियो कॉन्फरेंसिंग आप लोगों को social distancing maintain करने में धूब बंदत कर रही है कर दो